नमस्कार विद्यार्थियों, हमेशा की तरह आप इस वीडियो में भी बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर question answer तैयार कर पाएंगे, तो बगैर स्किप किए पूरा वीडियो जरूर देखिएगा। और मैं आपको यहाँ पर कुछ सेकंड का समय दूंगी, अगर आपको कम लगे तो आप स्वयं से वीडियो को रोककर अपनी तैयारी कीजिएगा। चलिए समझते हैं प्रश्न नंबर वन। धारणा का तात्पर्य है, क्वेश्चन को ध्यान से समझना। धारणा के विषय में पूछा गया है। क, चित्त को किसी एक विषय पर केंद्रित करना। ख, चित्त का किसी एक विषय पर बिना किसी व्यवधान से केंद्रित हो जाना। क, उपरोक्त दोनों। घ, कोई नहीं। स्वयं से जल्दी सेलेक्ट करें। तो क, चित्त को किसी एक विषय पर केंद्रित करना। नेक्स्ट, ध्यान के लक्षण हैं। अब इसमें ध्यान के विषय में पूछा गया है। क, बिना किसी व्यवधान के चित्त का एक विषय, एक ही विषय पर केंद्रित रहना। ख, चित्त को किसी एक विषय पर केंद्रित करना। ग, दोनों। घ, कोई नहीं। तो ध्यान का लक्षण क्या है आपको बताना है। तो क, बिना किसी व्यवधान के चित्त का एक ही विषय पर केंद्रित रहना। नेक्स्ट, धारणा। ध्यान के संदर्भ में कौन सी बात सत्य है? धारणा और ध्यान के संदर्भ में कौन सी बात सत्य है? क, धारणा में व्यवधान आ जाते हैं परंतु ध्यान में एक तानता रहती है। ख, धारणा की परिपक्व अवस्था से ध्यान प्रारंभ होता है। ग, धारणा, दर्द यहाँ ये धारणा, धारणा का अभ्यास करते करते ध्यान हो जाता है। घ, उपरोक्त सभी। तो आप स्वयं सेलेक्ट करें।
उपरोक्त सभी, यानी ख, तीनों ऑप्शन करेक्ट हैं। नेक्स्ट, अष्टांग योग से प्राप्त होने वाली सिद्धि को कहते हैं, क्या कहते हैं अष्टांग योग से? क तपजा सिद्धि, ख समाधिजा सिद्धि, ग मंत्रजा सिद्धि कि ख उपरोक्त सभी। क्या कहेंगे? तो ख समाधिजा सिद्धि। नेक्स्ट, निम्न समाधियां किस क्रम से उत्पन्न होती हैं? इस क्वेश्चन को ध्यान से समझना। क संप्रज्ञात समाधि, धर्मेक समाधि, निर्बीज समाधि। इसमें इन समाधियों को आपको क्रम से रखना है, तो ध्यान से समझना। का राइट है समा, संप्रज्ञात समाधि, धर्मेक समाधि और निर्बीज समाधि, या ख राइट है धर्मेक समाधि, संप्रज्ञात समाधि, निर्बीज समाधि, कि ग राइट है धर्मेक समाधि, सवितर्क समाधि और निर्बीज समाधि, ख धर्मेक समाधि, निर्विचार समाधि कि निर्बीज समाधि। इसमें जो ऑप्शन है कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, यानी कौन सा क्रम सही है? तो क संप्रज्ञात समाधि, फिर धर्मेक समाधि, फिर निर्बीज समाधि। नेक्स्ट, सिद्ध के कितने प्रकार हैं? सिद्धि के कितने प्रकार हैं? क फाइव, ख एट, ग फोर, घ सिक्स। तो क सिद्ध के फाइव प्रकार हैं। नेक्स्ट, किस कर्म का फल दुख होता है? क आकृष्ट कर्म, ख शुक्ल कर्म, ग कृष्ण कर्म, घ अशुक्ल कर्म। तो ग कृष्ण कर्म। नेक्स्ट, योग सूत्र के अनुसार निम्न में से कौन सा कर्म भेद नहीं है? क आकृष्ट कर्म, ख शुक्ल कर्म, ग कृष्ण कर्म, घ नित्य कर्म। इसमें ये पूछा गया है जो कर्म बताए गए हैं योग सूत्र में, तो कौन डिफरेंट है, कौन सा नहीं बताया गया है?
तो ख, नित्य कर्म की चर्चा नहीं है। नेक्स्ट, संप्रज्ञात समाधि के लिए कौन सा कथन सत्य नहीं है? यहाँ नहीं के विषय में पूछा गया है। क, अक्लिष्ट वृत्तियां रहती हैं। ख, सभी वृत्तियों का निरोध हो जाता है। ग, प्रकृति पुरुष का भेद ज्ञान हो जाता है। ख, जीवन मुक्त अवस्था है। तो ख, सभी वृत्तियों का निरोध हो जाता है। यह कथन सत्य नहीं है। जैसा कि आपने योगसूत्र पढ़ा होगा तो आप स्वयं समझ गए होंगे, संप्रज्ञात समाधि में सभी वृत्तियों का निरोध नहीं होता है। नेक्स्ट, योग सूत्र को मान्य नहीं है। क्या मान्य नहीं है? क, संप्रज्ञात समाधि में आक्लिष्ट वृत्तियां रहती हैं। ख, विवेक ख्याति एक चित्त वृत्ति है। ग, असंप्रज्ञात योग में आनंद की अनुभूति होती है। घ, अष्टांग योग सभी प्रकार के साधकों के लिए है। संप्रज्ञात समाधि के विषय में पूछा गया है, ये ध्यान रखना है। और योग सूत्र में क्या मान्य नहीं है, ये पूछा गया है। का संप्रज्ञात समाधि में अक्लिष्ट वृत्तियां रहती हैं कि ये नहीं माने, विवेक ख्यात एक चित्त वृत्ति है कि ये नहीं माने, असंप्रज्ञात योग में आनंद की अनुभूति होती है कि अष्टांग योग सभी प्रकार के साधकों के लिए कौन सा वाक्य योग सूत्र में मान्य नहीं है? तो जल्दी सेलेक्ट करें। ग, योग सूत्र ग योग सूत्र में असंप्रज्ञात योग में आनंद की अनुभूति होती है, ये मान्य नहीं है। नेक्स्ट, धर्म एक समाधि में प्रकृति किस धर्म से युक्त रहती है? क, ज्ञान से, ख, धर्म से, ग, वैराग्य से, घ, अनैश्वर्य से। तो ज्ञान से। क। नेक्स्ट, योगियों के कर्म नहीं होते हैं। क, आकृष्ट कर्म, ख, अशुक्ल कर्म, ग, शुक्ल कर्म, घ, कोई नहीं। योगी कौन से कर्म नहीं है? तो शुक्ल कर्म। नेक्स्ट, किस कर्म का फल दुख सुख से रहित होता है? क, आकृष्ट कर्म, ख, शुक्ल कर्म, ग, कृष्ण कर्म, घ, आकृष्ट शुक्ल कर्म। तो कर्म का फल दुख सुख से रहित होता है, कौन सा ऑप्शन सही है? घ, आकृष्ट आशुक्ल कर्म, और यही योगियों के कर्म होते हैं। नेक्स्ट, वासना किसके द्वारा संग्रहित होती है? क, हेतु, ख, फल, ग, आश्रय और आलंबन, घ, उपरोक्त सभी। वासना किसके द्वारा संग्रहित होती है? तो तीनों ऑप्शन सही, उपरोक्त सभी, यानी हेतु के द्वारा भी, फल के द्वारा भी और आश्रय और आलंबन के द्वारा भी होती हैं। नेक्स्ट, कैवल्य में प्रकृति होता है। क, सर्ग, ख, प्रतिसर्ग, और यहाँ प्रकृति का होता है, ये सही रहेगा, यानी कैवल्य में प्रकृति का होता है। क, सर्ग, ख, प्रतिसर्ग, ग, दोनों, घ, कोई नहीं। तो ख, प्रतिसर्ग। नेक्स्ट, विवेक ज्ञान किसका धर्म है? क, प्रकृति, ख, पुरुष, ग, दोनों का, घ, तीनों, यानी विकल्प गलत हैं, सभी विकल्प गलत हैं। कौन सा सही होगा? तो क, प्रकृति का। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सा तत्व सांख्य मत में मात्र विकृत और योग्यता के अनुसार विशेष है? क, मन, ख, बुद्धि, ग, अहंकार, घ, पंचतन्मात्राएं। ध्यान से समझना। अर्थ ये योग नहीं, योग टाइपिंग करते वक्त जरा सा मिस्टेक में गलत हो जाता है। निम्न में से कौन सा तत्व सांख्य मत में मात्र विकृत और योग अनुसार विशेष है? तो मन, बुद्धि, अहंकार, पंचतान पंचतन मात्राएं, इसमें कौन होगा? क, मन। नेक्स्ट, योग दर्शन का लक्ष्य है।
ईश्वर की प्राप्ति, ख, विवेक ज्ञान की प्राप्ति, ग, चित्त का लय, घ, सभी विकल्प गलत हैं। योग दर्शन का लक्ष्य क्या है? तो ग, चित्त का लय। नेक्स्ट, मूल प्रकृति में त्रिगुणों की अवस्था रहती है। त्रिगुणों की अवस्था क, सत्प्रधान, ख, साम्यावस्था, ग, तीनों गुण निष्क्रिय हैं, रहते हैं, घ, सभी। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो साम्यावस्था, ख। नेक्स्ट, चित्त की एकाग्रता अवस्था के लिए विकल्प चुने। क, तम एवं रज सत का अभिभूत नहीं कर पाते। एकाग्रता के विषय में पूछा जा रहा है, ध्यान रखना। ख, पंचक्लेश तनु हो जाते हैं। क, संप्रज्ञात समाधि की प्राप्ति होती है। घ, सभी। जब चित्त एकाग्रता अवस्था में पहुंच जाता है तो कौन से लक्षण उत्पन्न होते हैं? तो ख, सभी। यानी जब चित्त एकाग्र की अवस्था में पहुंच जाता है तो तम एवं रज सत्य की अभिभूत का अभिभूत नहीं कर पाते हैं, पंच क्लेश तन हो जाते हैं, संप्रज्ञात समाधि की प्राप्ति होती है। इस तरह सभी। तो धन्यवाद विद्यार्थियों। अगर नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन प्रेस करना ताकि मैं जैसे वीडियो अपलोड करूं आपको तुरंत नोटिफिकेशन प्राप्त हो। स्वयं देखना, दूसरे बच्चों को जरूर शेयर करना, फीडबैक अवश्य देना। ये वीडियोज आपको कैसे लग रहे हैं। धन्यवाद।